लेटेस्ट कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को, दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट कबरे सबसे पहले इन तस्वीरों में सुनाली का लुक बिल्कुल चेंज है क्योंकि इसमें उन्होंने अपने लंबे बाल कटवा लिये हैं हाला कि बाल कटवाते समय सुनाली इमोशनल होगी और रोने लगी जिसके बाद उनके पती गोल्डी वेल ने उन्हें संभाला और उनके आसू पोच कर उन्हें हिम्मत दी सुनाली के इस वीडियो को न सिर्फ फैंस बलकी बलिवट से लेंस भी लाई कर रहे हैं सभी उन्हें एक स्ट्रॉंग वुमन बताते हुए उनकी अच्छी सेहत के लिए दुआ कर रहे हैं वीडियो देखने के लिए सुनाली के पोस्ट के दूसरे पेज पर जाएं वीडियो शेयर कर लिखी ये बड़ी बात सुनाली ने वीडियो शेयर कर लिखा इस समस्या का सामना करने का ये उनका तरीका है इस प्रोसेस को आपके साथ शेयर करना भी मेरे इस सफर का एक हम हिस्सा है मैं सिर्फ उमीद कर सकती हूँ कि ये आपको याद दिलाता रहे कि अभी सब खो नहीं गया है और कोई है कहीं हैं जो ये समझता है कि आप किस से गुजर रहे हैं वैसे सुनाली की हिम्मत को दाद देनी होगी क्योंकि जिस तरह वो इतनी गंभीर बिमारी के बीच भी खुल कर जी रही है वैसे शायद ही कोई कर पाता बेटे और पती के लिए मुश्किल घड़ी सुनील शेटी हाल ही में सुनील शेटी से जब सुनाली के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा मैं ये खबर सुनकर बहुत दुखी हूँ सुनाली के लिए ताकत, प्यार और रिक्वरी की प्रार्थना करता हूँ इस समय जिस मुश्किल समय से सुनाली गुजर रही है, उतने ही मुश्किल वक्त का सामना उनका बेटा और पत्ती गोल्डी कर रहे हैं इस समय पूरे परिवार को ताकत की ज़रूरत है सुनील ने आगे कहा सुनाली और इर्फान खान को बहुत सा ट्रेंगत की जरूरत है ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें आप स्ट्रोंग होंगे और परिवार का साथ होगा तो जीत हासिल करेंगे मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि सुनाली और इर्फान दोनों की मुश्किलें जल्द से जल्द खत्म हो